Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 4, construct a quadrilateral ABCD when BC is equal to 5.5 centimetre, CD is equal to 4.1 centimetre, angle A is equal to 70 degree, angle B is equal to 110 degree and angle D is equal to 85 degree. यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि एंगल जो देता है उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, बल्कि फर्क इससे पड़ता है कि जो साइड का लेंथ दिया हुआ है वो कहाँ कहाँ दिया हुआ है। तो आपका देखिए BC दिया हुआ है और CD दिया हुआ है, तो आपको जो है एंगल भी, जो थ्री एंगल्स पता होना चाहिए वो एंगल BCD पता होना चाहिए, तभी आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं इसका कंप्लीटली। तो पहले पहले आप एंगल C को फाइंड करेंगे। ओके, तो let us find angle C using angle sum property of a quadrilateral. Okay, we know that angle A plus angle B plus angle C plus angle D is equal to 365 degree. So यहाँ पर केवल हमें एंगल C पता नहीं है, तो A B C को पुट करके हम इक्वेशन बना लेंगे और इक्वेशन बनाने के बाद एंगल C जो है फाइंड कर लेंगे। तो हमें क्या मिलेगा? ओके, तो हमने एंगल C जो है फाइंड कर लिया है 100 डिग्री, तो हम यहाँ पर नोट कर लेंगे 100 डिग्री। अब हम सबसे पहले या तो BC से स्टार्ट कर सकते हैं ड्रा करना, या फिर CD को ड्रा कर सकते हैं, किसी एक से आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो पहले हम BC से स्टार्ट करते हैं, 5.5 सेंटीमीटर लाइन सेगमेंट खींचकर। तो हमने BC line segment draw कर लिया है 5.5 सेंटीमीटर का। अब B पॉइंट पर हम एंगल बनाएंगे 110 डिग्री और C पॉइंट पर बनाएंगे 100 डिग्री। सो यूजिंग प्रोटेक्टर, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर CB का डायरेक्शन जो है लेफ्ट साइड में है, तो हम लेफ्ट जो नीचे वाला जो स्केल है उसका यूज करेंगे। तो हम देख सकते हैं कि 100 आपका यहाँ पर दिख रहा है, तो यहाँ पर एक मार्क कर लेंगे, एक पॉइंट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 100 डिग्री के डायरेक्शन में हमने मार्क कर लिया है पॉइंट। अब हम C पॉइंट और ये जो पॉइंट हमने मार्क किया है 100 डिग्री के डायरेक्शन में, यहाँ से इनको ज्वाइन C और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हम एक रे डायग्राम रे, अ, ड्रा करेंगे और इसका नाम रहेगा CX। तो हमने रे डायग्राम ड्रा कर लिया है CX। अब हम C को सेंटर मान करके 4.1 सेंटीमीटर का रेडियस लेकर के एक आर्क खींचेंगे जो पॉइंट D पर इंटरसेक्ट करेगा इस CX रे को। तो हमने एक आर्क खींचा यहाँ पर और ये पॉइंट मिल गया आपको कौन सा, D, यहाँ D लिख लेंगे आप। और D पॉइंट पर आपको एंगल बनाना है 85 डिग्री का और B पर आपको 110 डिग्री का। तो दोनों को यदि कंस्ट्रक्ट करेंगे तो आपको पॉइंट A मिल जाएगा, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। यहाँ पर B पॉइंट आप देख रहे हैं कि BC जो लाइन सेगमेंट है वो राइट साइड की तरफ जा रही है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, इधर ऊपर वाले स्केल का यूज करेंगे एंगल बनाते समय।
तो हमारा एंगल बनाना है 110 डिग्री। तो यहाँ पर आप ऊपर वाले स्केल को देख सकते हैं, यहाँ पर 100 यहाँ है, आपका 110 यहाँ है। यहाँ पर एक मार्क कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमने 110 पर एक मार्क कर लिया है। अब क्या करेंगे कि बी, तो अब हम ये बी पॉइंट और ये जो हमने मार्क किया है पॉइंट 110 डिग्री के डायरेक्शन में, इन दोनों को ज्वाइन करते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे जिसका नाम होगा बी वाई। तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर बी वाई एक रे ड्रा कर लिया है और ये आपका एंगल है। तो अब हम यहाँ पर डी पॉइंट में बनाएंगे 85 डिग्री एंगल। तो ध्यान दीजिएगा डीसी जो है नीचे की तरफ है, मीन्स लेफ्ट हैंड साइड की तरफ जा रही है इस प्रोटेक्टर के। सो हम नीचे वाले स्केल का यूज करेंगे। तो नीचे वाले स्केल पर आप देखेंगे कि 85 डिग्री कहाँ है, तो यहाँ 50, 60, 70, 80, यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे 85, 80 और 90 के बीच में आप यहाँ पर पॉइंट है, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने एक पॉइंट मार्क कर लिया है 80 और 90 के बीच में और ये आपका 85 डिग्री एंगल है। तो अब डी और इस पॉइंट को मिलाते हुए हम एक रे ड्रा करेंगे जो इंटरसेक्ट करेगा बी वाई रे को और इसका नाम हम देंगे डी जेड। तो हमने डी जेड रे को ड्रा कर लिया है और आपका एंगल ये बन गया है 85 डिग्री। सो ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है डी जेड और बी वाई का, ये आपको मिल चुका है एंगल, ये आपका पॉइंट वर्टेक्स ए। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो quadrilateral है कंस्ट्रक्ट हो चुका है। तो this is your required quadrilateral. यदि आपको अच्छा लगा कंस्ट्रक्शन तो लाइक कर सकते हैं आप इस video को और अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं। और यदि आपको कोई भी डाउट है आपके मन में तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मुझे, मैं ज़रूर रिप्लाई करता हूँ। Okay, thank you so much for watching, bye.